Hello friends, welcome to my channel S K K exam study channel. देखो दोस्तों, हमारे चैनल पर क्या है, जो सीईटी एग्जाम से संबंधित बहुत ही अच्छा कोर्स चला हुआ है। सीईटी एग्जाम की तैयारी करनी है तो वीडियो को पूरा देखना होगा। देखो दोस्तों, वीडियो को बीच में स्किप मत किया करो, वीडियो को पूरा देखोगे तभी तो आपको नॉलेज मिलेगी, तो नहीं तो आपको वीडियो को देखने का कोई फायदा है ही नहीं। अगर आपके पास ये वीडियो आई है तो आप वीडियो को पूरा देखो और पूरी मेहनत के साथ, पूरी लगन के साथ क्या है एग्जाम की तैयारी करो। आज का जो ये टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और मैं गारंटी देता हूँ कि अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं तो आपको काफ़ी नॉलेज मिलने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो हरियाणा के प्रमुख जलवायु, देखो हरियाणा की जो जलवायु है उससे संबंधित क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर मैंने डाले हैं, यहां से बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। राज्य में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, राज्य के अंदर क्या है, किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, उपोष्ण स्टेपी जलवायु। देखो दोस्तों, अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि उपोष्ण स्टेपी जलवायु क्या होती है, ये ज्योग्राफी से संबंधित है भैया, लेकिन आपको तो क्या पढ़नी है, जीके पढ़नी है, तो जीके पर ध्यान दो ना, जीके पर ध्यान दो, सीधी बात है, जीके पर ध्यान दो ना। तो राज्य में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है, उपोष्ण स्टेपी जलवायु, आपको ये याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, मैं गारंटी देता हूं। हरियाणा में ग्रीष्म ऋतु का औसत तापमान कितना होता है? देखो दोस्तों, हरियाणा में क्या है, सभी प्रकार के मौसम पाए जाते हैं। वर्षा के समय वर्षा होती है, ग्रीष्म के समय ग्रीष्म और सर्दी ऋतु के समय सर्दी ऋतु। तो हरियाणा के अंदर क्या है, ये तीनों ऋतुएं काफी मायने रखती हैं। तो हरियाणा के अंदर जो औसत तापमान है, यानी कि जो एवरेज टेम्परेचर है वो कितना है, 35 डिग्री, यानी कि 35 डिग्री तक क्या है ग्रीष्म ऋतु में या, मतलब एवरेज तापमान रहता है। हरियाणा में शीत ऋतु का जो औसत तापमान है वो क्या है दोस्तों, 12 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि 12 डिग्री तक क्या है जो पारा रह सकता है। राज्य का शुष्क जिला कौन सा है? शुष्क जिला कौन सा होता है दोस्तों, जहां पर क्या है बिल्कुल सूखा हो, सूखा हो, महेंद्रगढ़ जिला, जहां पर क्या है बारिश ही नहीं होती, ठीक है, उसको शुष्क जिला बोल देते हैं। राज्य में सर्वाधिक आर्द्रता वाला जिला कौन सा है? आर्द्रता वाला, नमी वाला जिला कौन सा है दोस्तों? पंचकुला। अब पंचकुला ऐसा जिला है जहां पर सबसे ज्यादा बारिश होती है। क्यों होती है? क्योंकि पंचकुला जिला में यार पहाड़ी है और पहाड़ों के ऊपर बादल होते हैं और बादल क्या है बरसते रहते हैं और पानी आता रहता है। इसी कारण से क्या है पंचकुला जो, जो जिला है वो क्या है शिवालिक के क्षेत्र से निचला जिला है, वहां से क्या है बहुत सारी नदियां निकलती हैं। ठीक है, वैसे तो हरियाणा के अंदर क्या है मैदानी भाग ज्यादा है, लेकिन फिर भी क्या है पंचकुला एक ऐसा जिला है जहां पर क्या है पहाड़ियां हैं। एकमात्र ऐसा जिला है जहां पर क्या है दोस्तों हरियाणा में क्या है ऊंची ऊंची चोटियां हैं। राज्य का सर्वाधिक गर्मी वाला जिला, देखो दोस्तों अभी आपको ये होगा कि देखो राज्य का सर्वाधिक गर्मी वाला जिला कौन सा है। तीन क्वेश्चन ऐसे हैं, ध्यान से सुन लेना कौन कौन से क्वेश्चन है। तीन क्वेश्चन ऐसे हैं मेरे भाई कि आपको यहां से पता चलने वाला है। देखो दोस्तों हरियाणा में सबसे ज्यादा गर्मी वाला जिला हिसार, सबसे ज्यादा सर्दी वाला जिला हिसार। सबसे ज्यादा जो लू लग लू चलती है जहां पर, वो कौन सा जिला है? हिसार। तो यहां से आपको क्या है, एक जिले को याद कर लो, गर्मी भी ज्यादा होती है, सर्दी भी ज्यादा होती है, और सबसे ज्यादा तेज धूप है, खिली हुई धूप जहां पर निकलती है वो दोस्तों वो भी कौन सा जिला है? हिसार है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस जानकारी का आपको पता होना चाहिए। राज्य का देखो, ये तो मैंने पढ़ा दिया आपको। राज्य में वर्षा का परिसर कितना होता है? देखो दोस्तों, राज्य में क्या है, तीस, तीस सेंटीमीटर से क्या है 110 सेंटीमीटर तक क्या है दोस्तों वर्षा होती है। राज्य में वर्षा का औसत कितना होता है? अब देखो यहां पर बता तो दिया है कि 30 से 115 के बीच में होती है, 110 के बीच में होती है, लेकिन यहां पर औसत बता दिया कि भैया इतनी तो होगी ही होगी, यानी कि जितनी भी जगह है उन सभी को क्या है कैलकुलेट करके औसत निकाल दिया, एवरेज निकाल दिया। ठीक है दोस्तों, तो यहां पर क्या है 45 सेंटीमीटर क्या है दोस्तों औसत वर्षा होती है। राज्य में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन सा है दोस्तों? छछरौली। छछरौली क्या है दोस्तों, एक ऐसा स्थान है जहां पर क्या है राज्य में सबसे ज्यादा वर्षा होती है। इससे संबंधित अगला क्वेश्चन है वो भी पढ़ लें, क्योंकि मैं अभी इसके बारे में बताना चाहता हूं, बता सकता हूं, लेकिन इससे अगला क्वेश्चन इससे संबंधित है, इसलिए आप अगला क्वेश्चन देखो। हरियाणा का चेरापूंजी कहा जाता है, आ गया ना वही क्वेश्चन। अभी चेरापूंजी की बात हम क्यों कर रहे हैं दोस्तों, क्योंकि चेरापूंजी एक ऐसा स्थान है जहां पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है। ऐसा ही स्थान क्या है दोस्तों, छछरौली है। छछरौली कहां पर है दोस्तों, यमुनानगर में है, और यहां पर सबसे ज्यादा वर्षा होती है। हरियाणा के अंदर सबसे ज्यादा वर्षा का वाला स्थान कौन सा है? अब सबसे ज्यादा वर्षा वाला तो आपको पता चल गया। अब आगे देखते हैं, बहुत सारे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोस्तों, आपको पढ़ने में मजा आएगा, लेकिन आपको क्या वीडियो पूरी देखनी है, पूरी वीडियो देखोगे ना तभी कुछ समझ में आएगा। ठीक है, पूरी वीडियो देखा करो, और सच में एग्जाम की तैयारी करनी है ना तो पूरी वीडियो देखने से ही फायदा होगा, क्योंकि एक भी क्वेश्चन अगर आपसे स्किप हो गया ना और वही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया तो फिर आपका पूरा वीडियो देखने का क्या फायदा है। ऑनलाइन एग्जाम देखो, ऑनलाइन आज क्या है बहुत सारे माध्यम हो गए हैं, आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, लेकिन आपको तैयारी करने के लिए आपके अंदर वो डेडिकेशन होना चाहिए, वो धैर्य शक्ति होनी चाहिए, और परिश्रम करने के लिए क्या है आपके अंदर वो योग्यता होनी चाहिए। मान लो अगर आपके अंदर योग्यता नहीं भी है फिर भी आपको वो योग्यता आप अपने अंदर ला सकते हो। ठीक है, आप दूसरे बंदों को मत देखो कि वो 8 घंटे 9 घंटे पढ़ रहा है, आपसे अगर 5 मिनट भी नहीं पढ़ा जा रहा ना तो तब भी आप अपनी जो पढ़ने की योग्यता है उसको डेवलप कर सकते हो। वो सब कुछ आपके ऊपर है, सब कुछ आपके ऊपर है, सब कुछ आप कर सकते हो। ठीक है, कोई भी परिवर्तन, कोई भी व्यक्ति आपके जीवन में परिवर्तन नहीं ला सकता जब तक आप परिवर्तन ना लाना चाहो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, देख लेते हैं। हरियाणा का चेरापूंजी किसको कहा जाता है, ये मैंने बता दिया आपको। हरियाणा में सबसे कम वर्षा वाला स्थान कौन सा है दोस्तों? लोहारू है।
लोहारू कहां पर है? भिवानी के अंदर है। सबसे ज्यादा वर्षा वाला स्थान मैंने आपको बता दिया, और ऐसा स्थान जहां पर सबसे कम वर्षा होती है लोहारू कहां पर है दोस्तों? ये भिवानी के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राज्य में सबसे अधिक वर्षा कहां होती है? पंचकुला में होती है, क्योंकि वहां पर क्या है, सबसे ज्यादा पहाड़ियां हैं और नमी वाला क्षेत्र है। जहां पर नमी वाला क्षेत्र ज्यादा होता है वहां पर क्या है, संघनन होता है, और संघनन होगा तो फिर क्या है, बादल बनेगा, और बादल बनेगा तो फिर क्या है भैया, बारिश तो होगी ना। सबसे कम वर्षा कहां पर होती है दोस्तों? महेंद्रगढ़ जिले में होती है। ठीक है, सबसे कम वर्षा कहां पर होती है? महेंद्रगढ़ जिले में होती है, इसलिए महेंद्रगढ़ जिले को क्या है, शुष्क जिला भी कहा जाता है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और सभी एग्जाम की आप हमारे चैनल से तैयारी कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा जल्दी बोल देता हूँ, लेकिन क्या है दोस्तों, थोड़ा उत्साह जाता है, लेकिन मैंने जो चीज़ें आपको समझाई हैं, मेरा यही तात्पर्य होता है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाए, मेरा और कुछ अलग तात्पर्य नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो अगली वीडियो मिलते हैं, तब के लिए क्या आपसे करते हैं, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। जय हिंद।